हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल aimset में, और मैं सूरज आप सबों के सामने एक नए टॉपिक के साथ प्रेजेंट हूँ। आज का हमारा एक न्यू टॉपिक ये रहेगा time and work. ठीक है, तो हम लोग जो आज पढ़ने वाले हैं time and work के बारे में पढ़ने वाले हैं। चलो हेडिंग कर लेना time and work. अब देखो, चूँकि time and work में कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं और किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और उन्हें कैसे सॉल्व किया जाए, इसे हम देखते हैं। ठीक है, किस टाइप का क्वेश्चन आएगा। तो देखो, सबसे पहले क्या है ना, क्वेश्चन इस तरीके से दिया रहेगा कि सबसे पहला क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन किस किस तरीके के आता है। ठीक है, time and work से 2-3 पैटर्न का क्वेश्चन आता है। तो एक पैटर्न आपका किस तरीके से होगा, एक पैटर्न आपका ऐसे होगा, दिया रहेगा कि ए कोई व्यक्ति है वह किसी काम को 10 दिन में करता है और बी भी एक व्यक्ति है वह भी उसी काम को, ठीक है, ए के साथ, मतलब ए 10 दिन में कर रहा है तो बी अगर उसी काम को करता है तो 12 दिन में करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन अब आपका दिया रहेगा कि दोनों मिल करके अगर काम करेंगे, ए और बी दोनों मिलकर काम करेंगे तो काम कितने दिन में क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो इससे इस तरीके से लिख लेंगे। और सबसे पहले ये जो 10 और आपका 12 दे रखा हुआ है, ए का काम का डे वर्किंग डे और बी का वर्किंग डे, सबसे पहले आप इसका क्या करो, एलसीएम ले लो। तो 10 और 12 का अगर हम एलसीएम लेते हैं तो 10 और 12 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा, 60। अब क्या करेंगे, 10 से भागा देंगे हम लोग 60 में, तो 10 से अगर डिवाइड करेंगे 60 को तो 6 टाइम में ये कट जाएगा और ये कट जाएगा आपको 5 टाइम में। अगर 12 से डिवाइड करते हैं 60 को तो ये 5 टाइम में आएगा। ठीक है, अब यहाँ समझने की चीज़ है, समझना ये है कि ये जो एलसीएम मेरा 60 आया और ये 6 और 5 डिवाइड करने के बाद जो कंक्लूजन आया, जो भी ये कंटेंट आया डिजिट, ये क्या है, तो ये जो 60 है ना, 60 आप मान करके चलो कि ए और बी को एक वर्क टारगेट दे रखा गया, दिया गया है। ठीक है, यानी कि टोटल अगर काम के बीच काम की बात किया जाए, टोटल काम कितना, तो <clears throat> ये जो 60 हो गया ना, ये मेरा टोटल काम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टोटल काम 60 अगर जो होगा वो क्या हो जाएगा, टोटल काम हो जाएगा। और ये जो 6 आया, 6 जो है आपका 6, ये 6 ए का इफिशियंसी हो जाएगा, ए का इफिशियंसी हो जाएगा कि अगर ए को काम करने के लिए कहा जाए 60 काम है तो ए जो है 6 6 की इफिशियंसी से, मतलब एक बार में 6 काम, फिर 6 काम, 6 काम, मतलब 6 6 काम की इफिशियंसी से ये काम को करता है। तो इसको हम एक इफिशियंसी बोल सकते हैं। जैसे अगर किसी चीज़ अगर किसी व्यक्ति को बोला जाए, किसी बच्चे को या लड़के को कि यहाँ से आपको ईंटा उस जगह पर कुछ दूरी पर पहुँचाने हैं, ठीक है, तो आप ईंटा कैसे ले जाएंगे? या आपने मजदूरों को देखा होगा, लेबर मजदूरों को, वो ईंटा कैसे करते हैं, या तो वो सिर पर रख लेते हैं, सिर पर रख करके लेकर के जाते हैं पहुँचाने के लिए। तो एक बार में वे अपने सिर पे कितने ईंटें उठाएं, ठीक है, किन्हीं का एफिशिएंसी मजबूत होता है वो 10 ईंटा, 12 ईंटा, कोई 6 ईंटें उठाते हैं। अगर आमतौर पर हम लोग ईंटें लेके जाए तो एक ईंटा ई हाथ में रख लेंगे, एक ईंटा ई हाथ में रख लेंगे, ठीक है, दोनों हाथ में एक एक ईंटा ले जाकर के पहुँचेंगे। तो ये जो दोनों हाथ में या फिर सिर पर ले ईंटा ले जाने की बात की जा रही है, ये हमारा एफिशिएंसी हुआ, यानी ए का एफिशिएंसी कितना हो गया, एक बार में 6 काम करेगा, 6 के एफिशिएंसी से काम करेगा, ठीक है। और बी जो है 5 के एफिशिएंसी से काम करेगा, ठीक है। तो ये दोनों का अपना अपना एफिशिएंसी होगा, ए का अलग अपना एफिशिएंसी और बी का अपना एफिशिएंसी। ये फर्स्ट ही क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसे समझने के लिए, ठीक है। और टोटल काम कितना हो गया, ये 60 हो गया। तो अब चूंकि कहा जा रहा है कि ए और बी दोनों मिलकर के अगर काम को करते हैं तो कितने दिन में करेंगे, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों का एफिशिएंसी को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ऐड कर देंगे। तो इन दोनों का एफिशिएंसी कितना हो गया, 6 5 11। अब क्या करेंगे, टोटल जो काम है ना, उस काम में आप डिवाइड कर दो इन दोनों के टोटल एफिशिएंसी से। तो एफिशिएंसी से डिवाइड करने के बाद आपका जो भी आएगा, जब डिवाइड करने के बाद वो आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी कि इतने दिन, इसको कह सकते हो आप क्या कि 11 5 55, मतलब 5 5.5, 5 दिन तो होगा ही, 5.5 दिन के आसपास इसका आंसर आएगा। दोनों मिलकर के 5.5 दिन में काम करेंगे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन का पैटर्न आपका इस तरीके से है। ये बिल्कुल बेसिक इजी, मतलब शुरुआत कैसे होता है ना, ये चीज़ें मैंने आपको बताया, ये चीज़ें हम आपको बता रहे हैं। ये बिल्कुल शुरुआत का क्वेश्चन इस तरीके से आएगा। अगला क्वेश्चन आपको इसी में दे देगा। अगला क्वेश्चन क्या दे देगा, चलो हम इतना तक इसे मिटा लेते हैं। अगला क्वेश्चन अब इसमें क्या करेगा, क्वेश्चन सेम रहेगा, बस ये बोल दिया कि ये 10 दिन में काम करते हैं, बी उसी काम को 12 दिन में करते हैं। अब इसमें एक बंदा और बढ़ा दिया जाएगा, बढ़ा दिया जाएगा इस तरीके से कि सी भी है, कोई है जो इस काम को कितने दिन में कर रहा है, 15 दिन में कर रहा है। तो अगर तीनों मिलकर इस काम को करेंगे तो कितने दिन में करेंगे, तो सेम काम जैसे उसमें एलसीएम लिए, सेम काम इसमें भी करेंगे कि हम ये 10, 12 और 15 का एलसीएम ले लेंगे। तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, 60 आ जाएगा। अब फिर इसे डिवाइड करो 60 में, तो 10 6 60, 12 25 60 और ये 15 चौके 60, ठीक है। यानी अब बोला जाए कि ए की इफिशियंसी कितना हुआ, मतलब ए का कितना इफिशियंसी, कितना के इफिशियंसी से वो काम को कर रहा है, ठीक है। बी का इफिशियंसी 5 हो जाएगा, सी का इफिशियंसी 4 हो जाएगा। अब इसमें का क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि यदि ए, बी और सी एक साथ काम करें तो वह काम कितना दिन में हो जाएगा, ठीक है। तो चूंकि ए, बी और सी का इफिशियंसी अगर आपसे पूछा जा रहा है तो इन तीनों को क्या करो, आप जोड़ लो, सबकी इफिशियंसी को आप जोड़ लो, और टोटल जो काम है 60, ठीक है, जो टोटल यूनिट वर्क दे दिया गया काम, उस काम में डिवाइड कर दो किनसे, इनके सारे इफिशियंसी के ऐड से। तो यानी कितना हो गया, 6 4 10 5 15, 15 से आप इसे डिवाइड करो तो ये 15 6 का 60, यानी तीनों मिल करके अगर इस काम को करते हैं, ए बी और सी तीनों मिल करके अगर इस काम को करते हैं तो ये काम जो है 4 दिन में इनके द्वारा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपका एक क्वेश्चन हुआ। बिल्कुल शुरुआत का जो बेसिक का चीज़ है ये इस तरीके से क्वेश्चन तो आपको और भी देखने के लिए, क्वेश्चन तो अभी आपको बहुत अलग अलग तरीके के देखने के लिए मिलेंगे, मतलब काम जो होगा ना, बनाने का जो तरीका होगा, मेथड, ये सब इसी तरीके से वर्क करेंगे। तो मैं कुछ क्वेश्चन का जो सैंपल है ना वो आपको बता रहा हूँ कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछेंगे। फिर बाद बाकी मैं क्या बोलता हूँ, बाद बाकी मैं सारे क्वेश्चन को फिर उसके बाद जब ग्रुप करके क्वेश्चन को जब बनाएंगे ना तब समझ में आएगा कि क्वेश्चन किस किस तरीके से होता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या बताया मैंने कि ए और बी अलग अलग डेज में काम कर रहे हैं और दोनों मिल करके अगर काम को करेंगे तो कितने दिन में कर देंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन हो गया A B C separate separate काम दे रखा हुआ, सबका सेपरेट डेज दे रखा और तीनों मिलकर काम करेंगे तो कितने दिन में करेंगे। अगला क्वेश्चन आपको क्या दे देगा, आप इसे मिटाते हैं, ठीक है, चलो इसी पे करते हैं। अगला क्वेश्चन इस तरीके से देगा, इस तरीके से अब एक देगा नहीं, सॉरी, मतलब अब क्वेश्चन का पैटर्न एक इस तरीके से बनेगा। यहाँ बोल देगा कि ए काम को कितने दिन में कर रहे हैं, 10 दिन में, और बी जो है काम को कितने दिन में करते हैं, सॉरी इस तरीके से नहीं, ये तो हो ही गया, क्वेश्चन का पैटर्न ऐसा देगा, सॉरी ये पैटर्न तो सेपरेट सेपरेट मैंने बता ही दिया। अब काम ऐसा देगा, आपसे बोल देगा कि ए और बी दोनों मिल करके काम को कितने दिन में कर रहे हैं, 6 डेज में कर रहे हैं, ठीक है। ए और बी भी दोनों एक साथ जब मिल के काम करते हैं तो काम जो है 6 दिन में हो जाता है, और ए अगर काम अकेले करता तो वो 15 दिन लेता, ठीक है। ए अगर अकेले काम करता तो कितना दिन लेता, 15 दिन लेता। तो यहाँ ए और बी का एक साथ का काम दे दिया है कि दोनों मिलकर 6 दिन में काम कर रहे हैं। ए का पूछ बताया गया कि ए जो अकेले काम कर रहा है वो 15 दिन में कर रहा है। तो क्वेश्चन यहाँ पर यही एराइज होगा कि बी अगर काम को करे तो कितना दिन में करेगा, ठीक है। बी अगर अकेले काम करे तो काम कितने दिन में होगा बी के द्वारा। तो फिर सेम अगर इस तरीके से क्वेश्चन है ना तो आपको कुछ चीज़ें जो है ना बिल्कुल सेम करना है, बिल्कुल पहले जैसा, मतलब एक ही पैटर्न पे करना है। क्या करना है कि ये जो भी डाटा दिया रहेगा उन डाटे का क्या करो, एलसीएम ले लो। तो ये जो डेज है इसका एलसीएम अगर हम लेते हैं तो इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा, ठीक है। अब 6 से इसे लगाओ, 6 पचे 30, 6 से डिवाइड करेंगे 30 को तो 6 पचे 30 और ये 15 दूना 30। अब आप एक चीज़ देखो, यहाँ क्या कर रखा है, पहले मैंने सेपरेट सेपरेट जब बताया था तो यहाँ पर ये तो टोटल आपका यूनिट हो गया, टोटल वर्क हो गया कि काम कितना दिया गया, टारगेट अगर दिया गया काम का तो काम कितना दिया गया, तो काम जो है आपको 30 काम दिया गया, ठीक है।
अब इसमें ये जो यहाँ पर लिखते थे ये दोनों ए बी या जो जो जिन लोगों ने भी काम किया उनका इफिशियंसी दिया होता था, ठीक है। तो यहाँ नहीं कि ये जो 5 का मैंने इफिशियंसी लिखा है वो इफिशियंसी किसका, ए और बी दोनों का एक साथ का इफिशियंसी है। ए और बी का अगर एक साथ का इफिशियंसी पूछा जाए तो क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा। और ए की इफिशियंसी यहाँ कितनी हो जा रही है, 2, यानी यहाँ दो लोगों की इफिशियंसी एक साथ है और यहाँ सिंगल ए की इफिशियंसी है। तो अब आपसे काम पूछा जा रहा है कि बी कितने दिन में काम करता है, तो आप एक देखो बी का अपना इफिशियंसी कितना है, 2 है, यानी इस सॉरी ए का जो अपना इफिशियंसी है वो कितना है, 2 है, यानी इस 5 के इफिशियंसी में ए का अपना इफिशियंसी ऐड है, मतलब कि ए और बी दोनों का इफिशियंसी इसमें मिक्स है, यानी कि इसमें से हम बी की इफिशियंसी निकालना चाहेंगे तो 5 में से इसे क्या करेंगे, 2 को घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, बी का इफिशियंसी निकल जाएगा। इसे आप घटा लो तो कितना हो जाएगा, बी का इफिशियंसी 3 हो जाएगा। अब चूंकि हमें निकालना है कि बी अगर अकेले काम करे तो कितने दिन में करेगा, तो हम क्या करेंगे, टोटल जो वर्क दे रखा है ना 30 वर्क जो दे रखा है, उस टोटल वर्क में क्या करेंगे, बी के इफिशियंसी से, ये जो बी का इफिशियंसी निकला उस इफिशियंसी से हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो बी का इफिशियंसी कितना है, 3 है। अब आप इसे डिवाइड कर लो, डिवाइड करने के बाद 10 आ गया, यानी कि बी जो है अकेले अगर काम करता तो कितना दिन में कर लेता, 10 दिन में बी कर लेता, ठीक है। ये क्वेश्चन इस तरीके से होगा, मतलब ये एक अगला पैटर्न हुआ। पहले क्या किया, सबका सेपरेट सेपरेट काम दे रखा, सबको एक साथ कंबाइन करके पूछा गया कि अगर सब मिल करके काम करेंगे तो कितने दिन में करेंगे। उसके बाद क्या हो गया, एक का कंबाइन मतलब 2-3 लोगों का, दो का कंबाइन वर्क दे दिया गया और एक के बारे में पूछा जाए क्या कि सेपरेट ये काम करेंगे तो कितने दिन में करेंगे। फिर एक अगला पैटर्न आपका ये होगा, चलो ठीक है इसे मिटाते हैं, ये इस तरीके से होगा, इसे लिख लो। अगला पैटर्न देखो क्या होगा, अभी तक ए बी बनाए, फिर उसके बाद ए बी सी का बनाए। अब यहाँ क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा कि ए बी और सी, ठीक है, क्वेश्चन ऐसे देगा, एक पैटर्न आपका ये भी हो जाएगा कि ए बी और सी ये तीनों मिलकर काम को करते हैं कितने दिन में, 4 डेज में काम करते हैं। और ए यदि इस काम को करेगा तो कितने दिन में अकेले करता है, 10 दिन में। बी जो है उसी काम को अकेले कितने दिन में करता है, 15 दिन में करता है। तो यहाँ आपसे क्वेश्चन पूछ देगा कि सी काम को कितने दिन में करेगा अकेले, सी अकेले अगर काम करेगा तो कितने दिन में करेगा। तो इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, फिर वही सेम चीज़ क्या करेंगे, हम इनका एलसीएम ले लेंगे। तो इनका अगर एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा आपका 60। अब 60 को डिवाइड करो कितने से, 4 से, तो कितना होगा, 15 चौके 60। फिर 60 को डिवाइड करो 10 से, 10 छः 60। फिर इससे डिवाइड करेंगे तो 15 चौके 60। अब यहाँ पर आप देखो हमें सी का काम निकालना है और ये सारा, ये टोटल मेरा काम हो गया, यूनिट हो गया, टोटल वर्क यूनिट हो गया, 60 काम हो गया और ये सबका इफिशियंसी हो गया। अब ये जो 15 का इफिशियंसी है, ये इसमें ए बी और सी तीनों शामिल है और यहाँ बी और सी का सिंगल, ए और बी का सिंगल सिंगल, ए और बी का सिंगल सिंगल इफिशियंसी आपको दे दिया 6 और 6। तो जब सी का मुझे इफिशियंसी निकालना तो सी इसी में मिक्स होगा ना, इसमें ए बी और बी भी है, सी भी इसी में इन्वॉल्व होगा। तो हम क्या करेंगे, ए बी को जोड़ लेंगे, 6 4 10 और 15 में से इसकी एफिशिएंसी को घटा देंगे, मतलब 15 में से 10 गया तो कितना हो जाएगा, इससे हम जोड़ लेंगे 6 4 10 और इसमें से घटा देंगे तो कितना आएगा, 5 आएगा। ठीक है, 5 जो होगा किसका एफिशिएंसी होगा, सी का एफिशिएंसी हो जाएगा। सी का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा, 5। अब पूछा है कि सी अगर काम करेगा अकेले तो कितने दिन में काम करेगा, तो हम क्या करेंगे, टोटल काम को लिख लेंगे और उसके बाद सी का जो एफिशिएंसी 5 है उससे क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, तो कितना आ जाएगा, 12 25 60। यानी कि सी अगर काम को अकेले करे तो कितने दिन में करेगा, 12 दिन में। ये रटने के लिए, समझने के लिए मैंने बार बार सेम कंटेंट ही उठाया है। वर्किंग डेज जो सबका दे रखा है, ए का बी का सबका जो वर्किंग डे दे रखा है मैंने सेम ही उतारा है। ठीक है, 10 12 और 15 दिन में, चूँकि आपको थोड़ा रटा रटाया हो जाएगा चीज़। बात बाकी बहुत तरीके से क्वेश्चन आपको मिलेंगे, कैसे कैसे बनाना है, अलग अलग तरीके से एलसीएम लेना होगा। चलो एक इसमें एक पैटर्न और आता है, उसे भी हम देखते हैं। एक पैटर्न इसमें और आता है, वो भी देखते हैं, इसे मिटाते हैं। इस तरीके से करके ये बनेगा, इस तरीके का क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन, अगला पैटर्न कैसा रहेगा, अगला पैटर्न आपको दे दिया जाएगा, बोलेगा कि ए और बी दोनों मिल करके, ए और बी दोनों मिलके काम को कितने दिन में कर रहे हैं, 10 दिन में करते हैं। बी और सी मिलकर काम को कितने दिन में करते हैं, 12 दिन में। और ए और सी मिलकर काम अगर करते हैं तो ये काम कितने दिन में करते हैं दोनों, 15 दिन में। तो यहाँ क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा ना कि क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि ए बी और सी ये तीनों आपस में मिलकर के अगर काम करें तो काम कितने दिन में होगा। सेम काम आप कर लो, इसका हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम कितना होगा, 10 12 15 का 60 एलसीएम हो गया। ठीक है, अब फिर क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे, टोटल वर्क हो गया, अब इससे डिवाइड करेंगे तो 10 6 10 से डिवाइड करेंगे 6 को 60 को तो कितना होगा, 10 6 60। फिर क्या करेंगे, 12 25 60, फिर 15 चौके 60। अब चूंकि आपसे क्या पूछा गया, ये इफिशियंसी मेरा निकल गया ना, 6 का इफिशियंसी, 5 के इफिशियंसी से 4 के इफिशियंसी से ये A B B C A C काम करेंगे।
अब यहाँ से बनाने में थोड़ा सा यहाँ पर चेंज आएगा। चेंज क्या आएगा कि अभी तक हम क्या पढ़ते हैं कि ए 10 दिन में कर रहा है, बी 12 दिन में कर रहा है, सी 15 दिन में कर रहा है। लेकिन इसमें क्या है ना कि ए के साथ बी मिलके काम कर रहा है, यहाँ बी के साथ सी मिलके काम कर रहा है, यहाँ सी के साथ ए मिलकर काम कर रहा है। तो यानी कि जितने लोग हैं, ए देखो यहाँ 2 बार काम कर रहा है, एक बार बी के साथ एक बार सी के साथ मिलकर कर रहा है, बी भी यहाँ 2 बार काम कर रहा है, एक बार ए के साथ मिलकर एक बार सी के साथ, ऐसे सी भी 2 बार काम कर रहा है। तो ये सब में एक एक अब एक एक जो कास्ट है ए बी सी, ये क्या है, कॉमन है। तो हम क्या करेंगे, इस कॉमन को ठीक करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर ना मल्टीप्लाई 2 कर देंगे, ठीक है। ये जो टोटल वर्क दे रखा है मेरा 60, जो टोटल वर्क आया उस 60 में हम क्या करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टोटल वर्क यूनिट मेरा कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। ये मेरा अब एक्चुअल वर्क यूनिट कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। अब चूंकि आपसे पूछा गया कि ABC कितना दिन में काम करेंगे, तो हम क्या करेंगे, ABC तीनों का इफिशियंसी को A B B C A C, ये सबका जो A B B C A C जो कंबाइन करके सबका इफिशियंसी दिया हुआ सबको जोड़ लेंगे। तो ये कितना हो गया आपका 6 4 10 5 15, 6 4 10 5 15। अब क्या करेंगे, टोटल यूनिट में 120 के यूनिट में वर्क में क्या करेंगे, इन सारे का इफिशियंसी से ऐड करके जोड़ देंगे, डिवाइड कर देंगे। तो ये कितना हुआ, 15 हुआ ना, इसको डिवाइड करो 15 अट्ठे 20 से, यानी हम कह सकते हैं कि ए बी और सी अगर एक साथ मिल करके काम करें, ज्वाइंट होकर के, तो काम कितने दिन में ख़त्म हो जाएगा, 8 दिन में काम खत्म हो जाएगा। तो इस तरीके से ये पैटर्न खत्म होगा। ऐसे करके ये क्वेश्चन आपको मिलेगा। ये मैं बस एक आपको पैटर्न बेसिस पर बता रहा हूँ कि ऐसे ऐसे पैटर्न के क्वेश्चन आएंगे। बाकी आपको जब क्वेश्चन आप सॉल्व करने लगेगा तो आपको ये सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। अभी मैं करवाऊंगा क्वेश्चन भी मैं क्लियर करवाऊंगा। अब एक पैटर्न आपको और पढ़ना है, पांचवा छठा का क्वेश्चन है, पांचवा छठा का ही पैटर्न है। हालांकि ये सारा क्वेश्चन तो पांचवा छठे का है, चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल होते जाती हैं क्लास के हिसाब से। अब एक क्वेश्चन आपको आएगा MDH method आप सुनेंगे। क्वेश्चन इस तरीके से दे रखेगा, बोलेगा कि 40 व्यक्ति है, 10 दिन में 8-8 घंटे करके काम को संपन्न करते हैं। यहाँ क्वेश्चन ऐसे पूछ देगा कि 40 मैन है, वो क्या है, 8-8 घंटे करके, ठीक है, 8-8 घंटे करके काम को फिनिश करते हैं कितने दिन में, 10 डेज में, ठीक है, 10 डेज में। तो सेम चीज पूछेगा आपसे, बस यहाँ क्वांटिटी क्या कर देगा, क्वांटिटी बोलेगा कि अगर 8 घंटे के हिसाब से ही बस 10 व्यक्तियों के बारे में पूछा जाए कि 10 मैन उस काम को कितने दिन में करेंगे, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि 40 आदमी 8-8 घंटे करके अगर काम को 10 दिन में करते हैं कोई एक काम को, तो वहीं आपको 10 आदमी 8-8 घंटे करके उस पूरे काम को कितने दिन में खत्म करेंगे, कितने दिन में कर लेंगे। तो ये क्वेश्चन देखो आपको इस तरीके से बनेगा। हम लोग का एक MDH pattern होगा, ठीक है, MDH, ये मैंने लिखा है M1 D1 H1, ठीक है, बाई W1 equal to, चूँकि इससे ही रिलेट करके इधर हम क्वेश्चन इस इधर से ही रिलेट करके ये क्वेश्चन सॉल्व किया जाएगा। अगला क्वेश्चन दे देगा ये हो जाएगा M2 D2 D2 और H2 by W2। मतलब वही सेम चीज़ हो गया ना कि इतना आदमी इतने दिन में इतने घंटे करके एक काम को कर रहे हैं, तो इतने आदमी इतने इतने डेज में इतने घंटे करके इतने काम हो जाएंगे। तो चलो क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या दिया, बोला 40 मैन 8-8 घंटे करके 10 दिन में काम कर रहे हैं। तो जो जैसे जैसे MDH method है, ये M का मतलब मैन होता है, D का मतलब डे, H का मतलब our and W का मतलब हो जाएगा वर्क। ठीक है, तो अब इसी फॉर्म पर आप क्या करो, इसे अरेंज कर लो। तो M के जगह हम क्या करेंगे, 40 मैन दे रखा है, 40 मैन लिख दिए, ठीक है, इंटू D के जगह पे कितना दे देगा, दे रखा है 10 डेज दे रखा है, और आवर के जगह पे कितना दे रखा है, 8 आवर दे रखा है, और काम बोला है तो काम समझ लो कि एक काम बोला है ना, तो W के जगह हम क्या करेंगे, एक रख लेंगे। ऐसे नहीं भी लिखेंगे चूंकि क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि वही काम, यानी जो एक काम की बात की गई उसी काम के बारे में बोला गया, तो हम इसे ऐसे ही लिख लेंगे या नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। यहाँ पूछ रहा है कि 10 मैन, यहाँ आप M2 की जगह पे क्या लिखेंगे, 10 मैन। यहाँ D2 के जगह पे आपसे क्वेश्चन पूछा है कितने दिन में वो काम करेंगे, ठीक है, D2 पे पूछ दिया कि कितने दिन में 8 घंटे काम करके ही, ठीक है, 8 घंटा काम करके ही, 8 घंटा काम करके ही उसी काम को कितने दिन में पूरा किया जा सकता है। तो बस ये M1 D1 H1 के पैटर्न पे, इधर M2 D2 H2 के पैटर्न पर आप इसे लिख लो। अब देखो इसे काटो, 8 से ये 8 कैंसिल होगा, 10 से ये कितना टाइम में कट जाएगा, सॉरी ये 10 से इसे काट लो आप, ठीक है। यानी कि काम करने में टोटल कितने डेज लगेंगे, 40 डेज लगेंगे, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से करके आपका क्वेश्चन का पैटर्न आएगा। अब मैं जब क्वेश्चन करवाऊंगा तो ये सारा आपका क्लियर हो जाएगा। इस तरीके से करके ये ऐसे ऐसे पैटर्न है, ठीक है। चलो अब क्वेश्चंस भी करवा देता हूँ मैं कि कैसा कैसा क्वेश्चंस आएगा, ठीक है। चलो इसे समझ लो, यही मतलब सारा पैटर्न होगा। अब हम लोग क्वेश्चंस करते हैं कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है।